मेरा ये संदेश खास पेरेंट्स के लिए है, उन पेरेंट्स के लिए है जिनके बच्चे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ते हैं। मीडियम स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे अक्सर मेडिकल और इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं, लेकिन सभी बच्चों का मेडिकल और इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आईआईटी या एमबीबीएस के लिए नंबर नहीं लगता है। कल मेरे पास में एक लड़की आई थी, मैं ऑफिस में नहीं होने की वजह से फिर उसने मुझे फोन पे बात करी और उसने मुझे बताया कि सर मुझे टेंथ स्टैंडर्ड का सत्रह नंबर का फॉर्म भर के मराठी सब्जेक्ट लेके एग्जाम देनी है। हालाँकि उसका छह साल पहले ही पूरा एजुकेशन कंप्लीट हो चुका है, स्कूलिंग उसकी कंप्लीट हो चुकी है। उसने ट्राई कर लिया कि मैं कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के थ्रू क्लास टू क्लास वन की पोस्टिंग के लिए जाऊँगी। अब उसे एमपीएससी की परीक्षा देना है। तो ये इस बात के लिए मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप जिस स्टेट में रहते हैं उस स्टेट की कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन माने सरल सेवा भर्ती के थ्रू अगर आपको ऑफिसर लेवल की एग्जाम देनी है तो आपको उस स्टेट की रीजनल लैंग्वेज माने जैसे हम लोग महाराष्ट्र में रहते हैं तो हमको मराठी टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड में होना आवश्यक है। हालाँकि उस लड़की का पूरा एजुकेशन महाराष्ट्र में हुआ है, टेंथ और ट्वेल्थ में मराठी सब्जेक्ट उसने ड्रॉप कर दिया था। अब ड्रॉप करने की वजह से उसको एमपीएससी की परीक्षा नहीं दे पाएगी, उसके लिए उसको छह साल बाद फिर से दसवीं की परीक्षा देनी पड़ेगी। भविष्य में सभी बच्चे मेडिकल और इंजीनियरिंग अच्छे फील्ड में जाके अच्छा जॉब नहीं पा सकते हैं। ऐसे कंडीशन में अगर समझ के चलो बच्चों को कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करवानी है, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन देनी है, तो उनको टेंथ और ट्वेल्थ में उस स्टेट की रीजनल लैंग्वेज माने महाराष्ट्र में मराठी, एमपी में हिंदी, ऐसे जो जो स्टेट होंगे उनकी रीजनल लैंग्वेज उनकी बोर्ड एग्जामिनेशन में होना बहुत आवश्यक है। हम बहुत बार बच्चों को समझाते हैं, लेकिन कोर के चक्कर में बच्चे information technology, computer science, computer technology, fishery जैसे सब्जेक्ट लेके वो टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा देने जाते हैं और बाद में इस सब्जेक्ट का स्कोर के चक्कर में भविष्य में कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में कहीं काम नहीं पड़ता। आपने IT, CT, CS, fisheries नहीं भी लिया तो आपका फर्दर एजुकेशन में कोई नुकसान नहीं होता। माने आप कोई भी नहीं भी लिया और प्लेन सब्जेक्ट के साथ में भी गए तो आप एजुकेशन इंजीनियरिंग मेडिकल के साथ साथ में जा सकते हैं। जब आप ग्रेजुएशन कर लेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेंगे, आपका एजुकेशन कंप्लीट हो जाएगा और आपको अगर समझ के चलो कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में जानी है तो आप उस एग्जाम को नहीं दे पाएँगे, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आपका रीजनल जो सब्जेक्ट होगा महाराष्ट्र का, जैसे मराठी नहीं होगा, तो आप एमपीएससी के थ्रू माने महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम नहीं दे पाएँगे। ऐसे बहुत सारे हमारे पास में एग्जाम्पल है, जो एग्जाम्पल इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि मेरिट में आने के बाद में भी उन बच्चों की नौकरी गई है, क्योंकि उनको टेंथ और ट्वेल्थ में मराठी सब्जेक्ट नहीं था। लैंग्वेजेस नहीं होने की वजह से अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन देना चाहेंगे तो वहां अटक जाएंगे। इसलिए पेरेंट्स स्पेशली ध्यान दे, स्कोरिंग के चक्कर में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जैसे जो सब्जेक्ट्स है वो लेने की एवज में आप अपनी मातृभाषा में माने रीजनल लैंग्वेजेस को प्रेफर करें, ताकि आने वाले जीवन में आपके बच्चों का नुकसान ना हो। मेडिकल का नीट एग्जामिनेशन देते हैं, J double E entrance exam engineering के लिए देते हैं, लेकिन सीट्स कितने हैं वो सभी सक्सेस नहीं होते। सक्सेस रेशियो जो है एमबीबीएस ले जाने वाले जो लोगों का है वो 10 परसेंट भी नहीं है। 25 लाख लोग हमारे एग्जामिनेशन देते हैं, 25 लाख लोग एग्जामिनेशन देने के बाद में हार्डली एक लाख लोगों की सीट्स अवेलेबल है। परसेंटेज आप निकाल लीजिए, माने भविष्य में आपको 95 99 परसेंट बच्चों को कॉम्पिटेटिव के थ्रू ही जॉब्स के लिए जाना है। तो ऐसे टाइम में अगर आप आज गलत डिसीजन ले लेंगे तो भविष्य में आपका नुकसान हो सकता है। बाकी आपकी इच्छा, हम तो हमेशा बताते रहते हैं, बच्चों को भी बताते हैं, पेरेंट्स को भी बताते हैं, लेकिन पेरेंट्स कन्विंस नहीं हो पाते, बच्चे कन्विंस नहीं हो पाते। फिर से कल जो मेरे पास में लड़की आई उस वजह से मुझे लगा कि मैं आपके बात, आपसे बात शेयर करूं। आपने सुना तो ठीक है, नहीं सुना तो भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद।